इस वीडियो में जिस ड्रग का मैं रिव्यू कर रहा हूँ उसको कहते हैं alprazolam. ये एक सीडेटिव हिप्नोटिक ड्रग है, यानी कि ये एक ऐसी ड्रग है जो इंसान को नींद दिलाता है, सीडेटिव है, इंसान के ऊपर नींद आ जाती है। अब ऐसी मेडिसिन इंसान को क्यों देते हो? क्योंकि इस मेडिसिन का डायरेक्ट इफेक्ट आता है ब्रेन में, ब्रेन को थोड़ी देर के लिए स्लो डाउन कर देता है ताकि इंसान की ब्रेन की एक्टिविटी थोड़ी कम हो जाए और इंसान को नींद आ जाए और वो थोड़े सुकून से सो जाए, थोड़ा उसके जिस्म को आराम मिले। Alprazolam मार्केट में Xanax के नाम से आती है, एल्प के नाम से आती है, बायोगैरन के नाम से आती है, मुख्तलिफ तरह इसके नाम हैं जो मार्केट में अवेलेबल हैं। अच्छा, लेकिन एक बात यह है कि ये ऐसा नहीं है कि मार्केट में गए और आपको प्रोडक्ट मिल गई, ऐसा नहीं होता। आपको पहले डॉक्टर के पास जाना है, अगर डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब कर दे तो पर्ची के ऊपर ही आपको ये मेडिसिन मिल सकती है। इस मेडिसिन की मुख्तलिफ डोजेज आती हैं, लेकिन है बहुत कम डोजेज, क्योंकि डायरेक्ट इसका असर ब्रेन पे आता है। 0.25 मिलीग्राम, फिर 0.5 मिलीग्राम, फिर 1 मिलीग्राम और 2 मिलीग्राम, इतनी कम Dose की इसकी टैबलेट आती हैं। और ज़्यादातर किन बीमारियों में देते हैं? सबसे पहले तो एंजाइटी है। अब एंजाइटी क्या होती है कि एंजाइटी एक इंसान के ऊपर इस तरह की एक फिक्रमंदी होती है कि उसका ब्रेन टोटली एक्टिव रहता है। कोई टेंशन है इंसान को, कोई ऐसे मसलों में घिरा हुआ है जिसको वो सॉल्व नहीं कर पा रहा, ना उसके पास उन मसलों का हल है, तो वो टेंशन में होता है कि अब उसको कैसे अपने मसलों को हल किया जाए। उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती है, उसको नींद नहीं आती, तो थोड़ी देर के लिए उसको सुलाने के लिए ये बड़ी अच्छी मेडिसिन है। पैनिक डिसऑर्डर भी होता है, अक्सर ख़वातीन को मसला होता है पैनिक डिसऑर्डर का, मर्दों में भी है लेकिन ख़वातीन में ज़्यादा है। पैनिक डिसऑर्डर में अचानक से वो किसी चीज़ को देख के डर जाते हैं, बेहोश हो जाते हैं, कभी कभी डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। और ख़वातीन में एक और मसला होता है प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम। ये अक्सर होता है कि ख़वातीन के पीरियड्स आने से तकरीबन एक हफ़्ता पहले वो बड़ी चिड़चिड़ी सी हो जाती हैं और उनको कुछ भी इस डिस्टर्ब सी रहती हैं। आप थोड़ी ज़रा सी बात करोगे वो चिड़ चिड़ जाती हैं या उनको बहुत गंदा गंदा फील होता है। ये भी एक साइकोलॉजिकल इशू है, इसको प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम कहते हैं। और इसमें भी अगर ये मेडिसिन दी जाए तो उनको थोड़ा सा आराम मिलता है। अच्छा, कुछ warning के तौर पे याद रखें कि इस मेडिसिन के साथ कभी भी कोई दूसरी मेडिसिन आपने नहीं लेनी, वरना बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। दूसरी बात, इसके साथ आपने कभी शराब नहीं पीना या कोई नशा आवर चीज़ नहीं लेनी, वरना इंसान कोमा में जा सकता है, मौत भी हो सकती है। और साथ में इस मेडिसिन को अपनी मर्जी से कभी इस्तेमाल ना करें, वरना इससे एडिक्शन भी होती है, लोग इसका अब्यूज़ करते हैं, मिस यूज़ करते हैं, बड़ी ख़तरनाक तरह के काम करते हैं लोग फिर। लिहाजा इन चीज़ों का आपने बहुत ख्याल रखना होता है। वैसे भी alprazolam आपको सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पे एक ही बार मिल सकती है, ठीक है। इसके अलावा अगर आपका कोई भी सवाल हो alprazolam के हवाले से आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही गुजारिश है चैनल को लाइक कर लें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।